सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आगे आने वाले सभी यूट्यूब अपडेट्स, वीडियोस, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।
इसके बाद हम लोग प्रश्नावली 1.2 में ही प्रश्न क्रमांक 2 हल करेंगे। इसमें दिया गया है, पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के महत्तम समावर्तक और लघुत्तम समावर्तक ज्ञात कीजिए तथा इसकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल महत्तम समावर्तक गुणित लघुत्तम समावर्तक है। पहला क्वेश्चन है 26 और 91। तो इसको हल करने के लिए हमें 26 और 91 के सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड निकालना है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे सर्वप्रथम 26 बराबर और 91 बराबर। 26 के अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे और 91 के। तो इसके लिए हम रफ पेपर का यूज करके 26 के गुणनखंड निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हम ये रफ पेपर का यूज कर लेते हैं। और वैसे तो हम लोगों को मालूम है तेरह दूनी छब्बीस होता है, लेकिन मैं प्रोसेस से बता देता हूँ। यहाँ इकाई अंक है छः, जो कि सम संख्या है, इसलिए दो से भाग चला जाएगा। दो एकम दो, दो तिया छः और तेरह में तेरह का ही जाएगा। तो छब्बीस को हम लिख सकते हैं दो गुणे तेरह है, बहुत ही सिंपल है। इसी तरीके से इक्यानवे को हम लिख सकते हैं तेरह सात इक्यानवे, यानी कि सात गुणे तेरह। इसके गुणनखंड निकालने की ज़रूरत नहीं है, ये पहला क्वेश्चन सिंपल है, यहीं से पता चलता है तेरह दूनी छब्बीस, तेरह सात इक्यानवे। तो छब्बीस के गुणनखंड हम लोगों ने निकाल लिए हैं दो गुणे तेरह, और इक्यानवे के गुणनखंड हम लोगों ने निकाल लिए हैं सात गुणे तेरह। अब हमें इनके लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक निकालना है। तो इसके लिए हम लिखेंगे छब्बीस और इक्यानवे का लासा, छब्बीस और इक्यानवे का लासा यानी लघुत्तम समावर्तक, और नीचे लिखेंगे छब्बीस और इक्यानवे का मासा का मासा यानी महत्तम समावर्तक। अब आपको ध्यान से देखना है कि किस तरीके से ये निकाले जाते हैं। महत्तम समावर्तक और लघुत्तम समावर्तक में थोड़ा सा फर्क होता है और ये फर्क इनके बीच में अलग-अलग विधियां लाता है। देखिए कैसे। लघुत्तम समावर्तक जो है इसमें हमें सभी संख्याएं लिखनी है और सभी संख्याओं की सबसे ऊंची घातों को लिख देना है, बस आपको रिपीट नहीं करना है। जैसे हमें यहाँ से लिखना शुरू करना है और लिखते जाना है, यहाँ से लिखते जाना है यहाँ तक, लेकिन कोई भी संख्या रिपीट नहीं करना है। बहुत ही सिंपल मेथड है। अगर ये आप पे आने लगी तो आप लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक में कभी नहीं भूलेंगे। बस यहाँ से लिखना स्टार्ट करना है और सबसे बड़ी घातों को लिखना है। ध्यान रखना है कोई भी संख्या रिपीट ना हो। देखिए किस तरीके से, यहाँ से सबसे पहले लिखा है दो, तो मैंने लिख दिया दो, गुणित लगा दिया। फिर लिखा है तेरह, तो मैंने लिख दिया तेरह, फिर गुणित लगा दिया। फिर लिखा है सात, तो मैंने लिख दिया सात, अभी तक कोई रिपीट नहीं हुई है, गुणित लगा दिया। इसके बाद लिखा है तेरह, मुझे तेरह नहीं लिखना। क्यों नहीं लिखना? क्योंकि तेरह यहाँ पर लिख चुका है, तो ये गुणा का चिन्ह हटा देता हूँ। तो ये जो है लासा होगा, जब हम इसका गुणा करेंगे तो तेरह दूनी छब्बीस और गुणित सात, तो रफ में कर लेते हैं। तो यहाँ आया तेरह दूनी छब्बीस गुणित सात, अब सात का गुणा कर देते हैं, सच्छऊ बयालीस, बयालीस का दो हासिल आएगी चार, सात दूनी चौदह, चौदह और चार कितने हुए अठारह। तो लघुत्तम समावर्तक आएगा एक सौ बयासी। सिंपल मेथड है। लघुत्तम समावर्तक में आपको क्या लिखना है, लघुत्तम समावर्तक से सर वो इसकी वो बना लीजिए आप ट्रिक। ला से लाओ, सा से सब, लाओ सब यानी कि सब लिखो, और वो भी सबसे बड़ी बड़ी घातों को। यहाँ बड़ी घातों का मतलब अगले क्वेश्चन से आपको समझ में आ जाएगा। बड़ी घातों का मतलब ये होता है जैसे दो पर यहाँ दो की घात होती, इसको मैं फिर से रफ में आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर अगर दो की घात होती, गुणित यहाँ लिखा होता चार गुणित पाँच कुछ भी, नीचे लिखा होता दो गुणित चार के ऊपर दो की घात गुणित छः, ऐसा कुछ लिखा होता। समझिए इस बात को। और हमें लघुत्तम समावर्तक निकालना है यानी कि लाओ सब, तो देखिए कैसे निकालेंगे। अब हमें यहाँ से लिखना स्टार्ट करना है। जैसे दो लिखा है तो हमें देखना है दो पर दो की घात है, तो सबसे बड़ी क्या यही है और तो नहीं है, तो सबसे बड़ी यही है, तो हम यहाँ से लिखेंगे दो पर दो की घात गुणित। अब हमें लिखना है चार, लेकिन हमें लाओ सब में बड़ी बड़ी घातों को ही लिखना है। यहाँ से हमें ध्यान आया कि हमें चार लिखना है, लेकिन उससे और ध्यान आया कि इसमें बड़ी घात तो चार पे दो की घात है, तो आप ये ना लिख के इसे लिख दोगे चार पर दो की घात गुणित पाँच लिखोगे, गुणित पाँच। तो आपने यहाँ तक का सफ़र तय कर लिया है। अब आप नीचे आओगे तो दो लिखना है, तो आप दो नहीं लिखोगे क्योंकि दो लिख चुका है, चार भी नहीं लिखोगे क्योंकि ये भी लिख चुका है, गुणित छः लिख दोगे क्योंकि ये नहीं लिखा है। तो इस तरीके से हम लघुत्तम समावर्तक निकाल लेते हैं।
तो हम यदि गणितीय भाषा में बात करें तो अभाज्य गुणनखंडों की सबसे बड़ी घातों को हम यहाँ पर लिखते हैं, लेकिन वो थोड़ी सी भाषा कठिन हो जाती है, इसलिए आप इसी तरीके से समझते जाइए। तो यहाँ पर जो लघुत्तम समावर्तक मैंने निकाला है वो आप ध्यान से देख सकते हैं कि आपको सभी लिखना है और उच्चतम घात, यहाँ दो की उच्चतम घात दो ही थी इसलिए दो लिखा गया है। गुणित तेरह है, आपने आपको नीचे देखना है, जैसे आपने यहाँ पर दो लिखा तो आपको नीचे देख लेना है कि ऐसे तो नहीं है कि कोई दो की बड़ी घात हो। अगर कोई दो की बड़ी घात यहाँ पर होती तो सबसे पहले आप वही लिखते और इसको ना लिखते, फिर ये रिपीटेशन में ना लिखा जाता। जैसे यहाँ पर तेरह लिखा है तो यदि तेरह पर यहाँ दो की घात होती तो ये वाला लिख देते हम यहाँ पर। तो सबसे बड़ी घातों को लिखते जाना है और रिपीट नहीं करना है, बहुत ही सिंपल है। अगले क्वेश्चनों में जब हम करेंगे तो इससे और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। महत्तम समावर्तक में आपको उभयनिष्ठ गुणनखंड की सबसे छोटी घात लिखना है। तो उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या है, तो आंसर है तेरह है, तो हम उसी को लिख देंगे। उभयनिष्ठ का मतलब जो दोनों में है, दोनों में क्या है, तेरह है। तो ये महत्तम समावर्तक निकालना बहुत ही सिंपल होता है। तो इस तरीके से आप लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक निकाल सकते हैं। अब हमें जांच करना है कि क्या ये सही है, गुणनफल जो है इनका लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक के बराबर है। तो यहाँ पर इसमें लिखा गया है, जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल महत्तम समावर्तक गुणित लघुत्तम समावर्तक है या नहीं। तो इसके लिए हम हेडिंग डाल देंगे जांच, और जांच में सबसे पहले तो फॉर्मूला ही लिखेंगे, दो संख्याओं का गुणनफल जो हमें दी गई थी, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर लघुत्तम समावर्तक गुणित महत्तम समावर्तक। अब दो संख्याओं का गुणनफल क्या है, आइए देखते हैं। दो संख्याओं का गुणनफल हमें जो क्वेश्चन दिया गया था वही हमारी संख्या है छब्बीस और इक्यानवे, इनका गुणनफल कर देते हैं तो छब्बीस और इक्यानवे, और यहाँ भी हम लघुत्तम समावर्तक कितना है हमारा एक सौ बयासी, आप देख सकते हैं यहाँ ये लघुत्तम समावर्तक कितना है एक सौ बयासी और महत्तम समावर्तक कितना है तेरह, तो हम दोनों को लिख देते हैं। अब हम इसका गुणा करेंगे तो देखते हैं कितना आता है। यहाँ पर हम ये एम्प्लायर लगा सकते हैं, तो इसका गुणा कर लेते हैं। आइए रफ में गुणा कर लेते हैं। तो छब्बीस गुणित इक्यानवे, सबसे पहले एक का गुणा करेंगे तो छब्बीस ही आएगा, कट्टिस लगा देते हैं यहाँ पर। नौ का गुणा करते हैं, नौ ही चौवन चौवन, चौवन की चार, हासिल आ जाएगी पाँच, नौ दूनी अठारह, अठारह और पाँच कितने होते हैं तेईस, छः चार और दो छः, और ये तेईस ज्यों का तो कितना आया तेईस छियासठ। अब इसके बाद जब ये तेईस छियासठ आया है, अब हम इन दोनों का भी चेक कर लेते हैं। तो आइए एक सौ बयासी गुणित तेरह को भी चेक कर लेते हैं। एक सौ बयासी गुणित तेरह, तो तेरह दूनी छब्बीस की छः हासिल आ जाएगी दो, तेरह अट्ठे एक सौ चार, एक सौ चार और दो एक सौ छः, एक सौ छः की छः और हासिल आ जाएगी दस, तेरह एकम तेरह, तेरह और दस तेईस, ये भी तेईस छियासठ आया है तो हम दोनों की तरफ लिख सकते हैं तेईस छियासठ बराबर तेईस छियासठ। इस तरीके से ये बराबर है तो आप लिखोगे जो कि सत्य है, जो कि सत्य है। इस तरीके से आप बड़े ही आसानी से लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक ज्ञात कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है 510 और बानवे। तो इसके लिए भी हमें सबसे पहले 510 और बानवे की अभाज्य गुणनखंड निकाल लेना है। तो यहाँ पर हम हल करेंगे और 510 के लिखेंगे अभाज्य गुणनखंड और नीचे लिखेंगे बानवे की। सबसे पहले हम 510 के लिखेंगे। तो यहाँ पर रफ में हम 510 का जो है वो गुणनखंड निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर 510 इकाई अंक में जीरो है, इसलिए हम दो से भाग दे देते हैं। दो दूनी चार बचा एक, दो पंचे दस, फिर बचा एक, दो पंचे दस। अब यहाँ पर पाँच आ चुका है तो हम तीन से भाग दे के देखते हैं। तीन सबसे पहले ती आठ चौबीस बचा एक, ती पाँच पंद्रह। अब ये पाँच से जाएगा सत्रह पौने पचासी, फिर ये सत्रह एकम सत्रह। तो इस तरीके से हमें पाँच सौ दस के जो अभाज्य गुणनखंड मिले हैं उन्हें हम लिख लेते हैं। ये है दो गुणित तीन गुणित पाँच गुणित सत्रह, इनको हम लिख सकते हैं। अब यहाँ कोई रिपीट नहीं हुआ है तो हम घात लगाकर नहीं लिख सकते, इसी तरीके से लिखेंगे। इसके बाद हम बानवे के अभाज्य गुणनखंडों को निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हम बानवे के लिए भी निकाल देते हैं। बानवे दो से जाएगा, दो चौके आठ, यहाँ बचा कितना एक, दो ही चौं बारह, फिर दो से जाएगा तो ये तेईस, क्योंकि दो दूनी चार, दो तिया छः, फिर तेईस का तेईस में ही गया तो तेईस एकम तेईस ही हो गया। तो यहाँ पर हम लिखेंगे बानवे के गुणनखंड आए हैं दो, दो गुणित दो, तो हम इस पर दो की दो की घात लगाकर लिख सकते हैं क्योंकि ये रिपीट हो गया है, और गुणित तेईस। आपको इसी तरीके से करना है। अब हमें पाँच सौ दस और बानवे का लासा निकालना है और उसके बाद पाँच सौ दस और बानवे का मासा निकालना है, यानी कि लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक।
अब लासा निकालने की विधि मैंने आपको पहले बताई हुई है कि सभी को लिखना है, बस रिपीट नहीं करना है। यहाँ से शुरू होना है, शुरू से, और सबको लिखना है, रिपीट नहीं करना है, और उच्चतम घातों को लिखना है। आपको ध्यान रखना है ये बातें, सबको लिखना है, उच्चतम घातों को लिखना है। अब कैसे याद आएगा कि लघुत्तम समावर्तक में ही सबको लिखना है कि महत्तम समावर्तक में ही सबको लिखना है? तो मैंने एक छोटी सी ट्रिक बताई, लघुत्तम समावर्तक में ही सबको लिखना है, क्योंकि इसका मतलब होता है लाओ सब, लाओ सब, ला से लाओ, सा से सब, तो आपको ध्यान आ जाएगा कि इसी में लिखना है। अब हम शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ से शुरू किया दो, तो हमने देखा कि ऐसा तो नहीं कि कोई दो की घात एक्स्ट्रा हो जो इससे ज़्यादा बड़ी हो, तो हमने नीचे देखा तो हाँ हमें मिल चुकी है। इससे अच्छा इसको लिखो क्योंकि इसे ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए, क्योंकि लाओ सब। तो हम इस दो को ना लिख के दो, इसकी उच्चतम घात क्या है, दो पावर दो, इसको लिखेंगे गुणित। इसके बाद फिर यहीं से आगे बढ़ेंगे, ये हो चुका है। अब तीन, तीन की उच्चतम घात तो नहीं है क्या, तो यहाँ पर ये तेईस लिखा है, नहीं है तो हम तीन को ही लिखेंगे। इसके बाद पाँच को लिखेंगे, पाँच है तो नहीं उच्चतम घात नहीं है तो पाँच यही आएगा, यही सबसे उच्चतम घात मानी जाएगी। फिर फिर सत्रह की उच्चतम घात तो नहीं है तो नहीं है तो सत्रह ही लिखा जाएगा। इसके बाद यहाँ पर ये लिख चुका है, रिपीटेशन बिल्कुल भी नहीं अलाउ होगी यहाँ पर। और ये जो तेईस है, तेईस को हम पहली बार लिख रहे हैं, अभी नहीं लिखा है तो हम यहाँ पर तेईस भी लिख देंगे। तो इस तरीके से हम अब हम लघुत्तम समावर्तक इसको सॉल्व करेंगे जब, तो इसका गुणा कर करोगे जब आप, तो दो पावर दो यानी कि चार, चार तिया बारह, बारह पंचे साठ, और साठ गुणित सत्रह गुणित तेईस कर लेते हैं रफ में। तो यहाँ पर हम करेंगे साठ गुणित सत्रह, पहले ये कर लेते हैं साठ गुणित सत्रह, सत्रह शून्यम शून्य और सत्रह छक्के एक सौ दो, तो यहाँ पर हम लिखेंगे एक सौ दो। ये आया दस बीस। अब दस बीस में हम तेईस का गुणा करेंगे तो गुणा कर देते हैं, तो तीन शून्यम शून्य, तीन दूनी छः, तीन शून्यम शून्य, तीन एकम तीन। अब हम यहाँ पर फिर से दो का कर देंगे, दो शून्यम शून्य, दो दूनी चार, दो शून्यम शून्य, दो एकम दो। अब जीरो छः चार तीन दो कितना आया, तो ये आया तेईस हज़ार चार सौ साठ। तो हमारा लघुत्तम समावर्तक आया है तेईस हज़ार चार सौ साठ। अब हम महत्तम समावर्तक निकाल लेंगे। तो महत्तम समावर्तक निकालने की प्रोसेस और भी सरल है। महत्तम समावर्तक किस तरीके से निकाला जाता है, उभयनिष्ठ घात जो दोनों में है उसकी सबसे छोटी घात को लिखना जो दोनों में है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि दोनों में तो केवल दो ही है, अब इनमें सबसे छोटी घात किसकी है? दोनों में है और सबसे छोटी घात हो तो इसका आंसर है कि दो दोनों में है, मतलब उभयनिष्ठ जो है वो दो है, लेकिन छोटी घात किसमें है? ऊपर दो। तो छोटी घात को ही लिखेंगे तो यह है महत्तम समावर्तक दो। तो महत्तम समावर्तक निकालते समय आपको याद रखना है उभयनिष्ठ गुणनखंड होना चाहिए और उसकी सबसे छोटी घात होनी चाहिए। तो इसके बाद अब हम जांच करेंगे। ये तो हमने निकाल लिया है लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक। अब हम जांच करेंगे उसी सूत्र को लगा के जो इसके पहले हमने लगाया था। दो संख्याओं का गुणनफल बराबर लघुत्तम समावर्तक गुणित महत्तम समावर्तक। दो संख्याओं का गुणनफल, हमारी दो संख्याएं हैं 510 और बानवे जो हमें क्वेश्चन में दी हुई थी, तो इन्हीं का हम गुणनफल करेंगे यहाँ पे 510 गुणित बानवे। लघुत्तम गुणित महत्तम, लघुत्तम समावर्तक हमारा है तेईस हजार चार सौ साठ, यहाँ पर हम लिखेंगे तेईस हजार चार सौ साठ गुणित महत्तम समावर्तक दो है तो दो का गुणा हुए। अब यहाँ पर हमें दोनों को बराबर लाना है, तो सबसे पहले हम गुणा करेंगे 510 का बानवे में, रफ में कर लेते हैं। यहाँ पे 510 और यहाँ पे बानवे। सबसे पहले दो का करेंगे, दो शून्य शून्य, दो एकम दो, दो पंचे दस, नौ का कर देते हैं, नौ शून्य शून्य, नौ एकम नौ, नौ पौने पैंतालीस, जीरो दो नौ पाँच और एक छः, चार जीरो, छियालीस हज़ार नौ सौ बीस। तो यह हम यहाँ पर लिखेंगे छियालीस हज़ार नौ सौ बीस, यहाँ पर कर देते हैं। तो तेईस हज़ार चार सौ साठ गुणे दो, दो शून्य शून्य, दो छः बारह की दो, हासिल में आएगी एक, दो चौके आठ और एक नौ, और दो तिया छः, दो दूनी चार, ये भी आया छियालीस हज़ार नौ सौ बीस, छियालीस हज़ार नौ सौ बीस। तो इस तरीके से आप जो दो बराबर सिद्ध हो चुके हैं तो आप लिखोगे जो कि सत्य है, जो कि सत्य है। तो अब हम लोग इसके बाद तीसरा क्वेश्चन करेंगे इसका। इसके बाद 336 और चौवन जो है इसका हमें लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक ज्ञात करना है। तो इसके लिए हम 336 जो है इसके अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे, वो भी गुणनखंड विधि से। तो इस आइए इसको रफ में करते हैं। 336 सबसे पहले दो से भाग जाएगा तो एक सौ अड़सठ आएगा, फिर दो से भाग जाएगा तो चौरासी आ जाएगा, फिर दो से जाएगा तो आएगा बयालीस। आप ये कर सकते हैं भाग देना दो से, फिर दो से इक्कीस दूनी बयालीस, फिर तीन से जाएगा तो तीस आते इक्कीस, फिर सात से जाएगा तो सात एकम सात। तो इस तरीके से हम तीन सौ छत्तीस को लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार बार दो आया है तो आप दो पावर चार लिख दोगे, और एक बार तीन आया है तो आप लिखोगे तीन और गुणित में लिखोगे सात। इस तरीके चौवन की निकाल लेते हैं, चौवन की अभाज्य गुणनखंड। तो यहाँ रफ में करेंगे चौवन को, तो यहाँ से दो से जाएगा तो सत्ताईस दूनी चौवन होते हैं, फिर तीन से चला जाएगा तीन नाम सत्ताईस, तीतर का नौ, तीन एकम तीन। तो यहाँ दो एक बार आया है, बाकी तीन बार तीन आया है। तो हम इसको लिखेंगे दो गुणित तीन पावर तीन। तो ये हमने इन दोनों के अभाज्य गुणनखंड निकाल दिए हैं। अब हमें दोनों का लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक निकालना है। तो हम लिखेंगे तीन सौ छत्तीस का तीन सौ छत्तीस और चौवन का लासा, और यहाँ लिखेंगे तीन सौ छत्तीस और चौवन का मासा। चलिए अब हमारी ट्रिक काम करेगी। यहाँ पर लासा का मतलब होता है लाओ सब, सबसे ऊंची घातों को। चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। दो पर चार की घात ये सबसे ऊंची घात है, क्योंकि यहाँ एक की घात है, कोई भी नहीं लगी घात, तो ये सबसे ऊंची घात होगी दो पर चार की घात। इसके बाद तीन आया है, लेकिन तीन की सबसे ऊंची घात क्या है, तीन के ऊपर तीन की घात, तो इसको ना लिख के इसको लिखना बेटर रहेगा, तीन पर तीन की घात। इसके बाद सात आया है, सात तो एक ही है और सबसे ऊंची घात यही होगी, तो इसी को लिख लेते हैं। तो ये हमने अब इसको हम कैलकुलेट करेंगे रफ में और जितना आएगा उसको बराबर में लिख लेंगे। चलिए दो पर चार की घात है तो इसका मतलब दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, चार बार होगा, दो दूनी चार दूनी आठ, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, तो ये आया सोलह। अब तीन गुणे तीन है तो इसको कर देते हैं तीन बार, तीतर का नौ दिया सत्ताईस, तो गुणित में आ गया सत्ताईस और गुणित सात पहले से ही है। तो अब हम इनको इनका गुणा कर लेंगे। तो जब हम इनका गुणा करेंगे तो ये आएगा, इसको हम तीन हज़ार चौबीस, मैंने इसका गुणा करके रखा है, अब आप इसका गुणा कर सकते हैं तो ये इतना ही आएगा। तो कर लेते हैं इसका गुणा और आया है तीन हज़ार चौबीस। तो मैं समय बचाने के लिए यहाँ पर डायरेक्ट में लिख देता हूँ, क्योंकि आप गुणा कर लेंगे। तीस चौबीस, इसके बाद हम तीन सौ छत्तीस और चौवन का महत्तम समावर्तक निकाल लेंगे। महत्तम समावर्तक आपको याद है, उभयनिष्ठ गुणनखंड की सबसे छोटी घात। उभयनिष्ठ गुणनखंड इसमें है दो तीन दो तीन दोनों में है, तो हम लिखेंगे दो गुणित तीन। और सबसे छोटी घात एक की ही मानी जाएगी, तो एक की एक की हमने दोनों की एक एक घात ले ली है, तो दो गुणित तीन, क्योंकि यहाँ छोटी घात क्या है तीन, यहाँ छोटी घात क्या है एक, दोनों की छोटी घात है यानी दो गुणित तीन को हमने ले लिया, तो ये आएगा छः। अब हम जांच भी कर लेते हैं और जांच के लिए फॉर्मूले लगाएंगे, दोनों दो संख्याओं का गुणनफल बराबर लघुत्तम समावर्तक गुणित महत्तम समावर्तक। दो संख्या का गुणनफल, हमारी दो संख्याएं थी वो थी तीन सौ छत्तीस गुणित चौवन। लघुत्तम समावर्तक हमारा एक आया है तीस हजार चौबीस, दूसरा आया है छः, महत्तम समावर्तक छः। दोनों का गुणनफल कर देंगे। तो आइए दोनों का गुणनफल करेंगे। इसका गुणनफल जब आप करोगे तो आएगा अठारह हज़ार एक सौ चवालीस और इसका भी उतना ही आएगा अठारह हज़ार एक सौ चवालीस। आप गुणा करके देख सकते हैं। अब दोनों चूंकि बराबर हैं इसलिए जो कि सत्य है, आप यहाँ पर लिखोगे जो कि सत्य है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। तो प्रश्नावली एक दशमलव जो हम लोग दो कर रहे हैं उसमें प्रश्न क्रमांक दो अब समाप्त होता है। अब हम लोग प्रश्न क्रमांक तीन करेंगे। Thank you.